सो हेलो दोस्तों कैसे हैं आप सभी लोग दोस्तों मैं उम्मीद करता हूँ आप सभी लोग काफी बढ़िया होंगे और मैं भी एकदम first class हूँ तो दोस्तों आज की इस वीडियो में आप लोग को बताने वाला हूँ कि जियो फॉन की जो sim card होती है उसे android phone में कैसे चला सकते है हैं दोस्तों अगर आप लोग के पास भी जियो का phone था और आप लोग का phone खराब हो गया है या किसी भी रीजन की विजए से आप लोग उस जियो phone की जो sim card है वो आप लोग अपने android phone में चलाना चाते हैं लेकिन आप लोग अपने जियो phone की sim card जैसे android phone में यूज करते हैं व से आप लोग अपने android phone में कैसे चला सकते हैं वीडियो में आगे वनने से पहले मेरा नाम जान लेजे मेरा नाम है सौनुक उस्वा और आप सभी लोगों का हमारी इस टेक टेक निकलास के चनल में फिर से बहुत बहुत स्वागाता तो पे चलिए शुरू करते हैं आज का व यह प्लान का जो डिफ्रेंस होता है इसी की वजह से आप लोग जीओ पॉन की जो सिम कार्ड वो आप लोग यह वदा देता हूं क्यों नहीं कर सकते हैं तो दोस्तों यहां पर आप लोग अपना जब यहां पर एंडॉड के लिए सिम कार्ड खरीते हैं तो आप जो है एक 99- रुपए जो प्राइम लगता है मेंबर सिब लैनी पड़ती है तो आप लोगों 99-99 रुपए का जो है मेंबर सिब आपकी एक्टिवेट की जाती उसके लिए 990 का चार्ज लगता है और इसकी वाद यहां पर आप एक महिने के लिए जो भी प्लान यहां पर पर परचेस करन लेते हैं आप लोग वो प्लावं लगेगा और इसके बाए सब्सक्राइब प्लस में आप लोग 300 से ऊपर जो रीचार चला जाएगा तो यह जो 99 99 रुपाहे का ग्राइम होता है वो आप लोगों नहीं लीया होगा इसकी बजाए से आप लोग जीयोपान की सिम्कार्ट होती है वह से चला सकते हैं अगर उसके लिए आप लोगो 990 रुपाहे-क जो फ्राइम होता है उसको आप लोगो पहले लेना पड़ेगा कर वाना कर चते हैं तो चलिए आप लोग में बता देता हूं कि आप लोग कैसे कर सकते हैं तो जोस इस तो यहां पर यह बोल रहा है वैध रीचार्ज दिगर तो अब मैं यहां पर जो है कैसे अक्टिवेट करूंगा तो चलिए आप लोगों में बता देता हूं तो गैस यहां पर आप लोग के पास यहां पे फॉन पे की अप्ली बाइए ऑगर नहीं है तो दैख लेना और आप लोग पे में आकांट बना लेना होगा अगर आप लोग को नहीं पता है कि फॉन के का इंटरफेस देखने के लिए मिल जाता है तो यहां पे आप लोग को जो है यहां पर रिचार्ज करने का जो है ओपसन आएगा नीचे साड में रिचार्ज and pay bills तो यहां पर आप लोग को क्लिक करना होगा गाइस जब आप आप लोग क्लिक करेंगे तो यहां पर आप लोग को अपना जियो का जो नम्मर का जो नम्मर का जो नम्मर है वो यहां पर लोग फिल करेंगे इसके बाद यहाँ पर आप लोग number fill करेंगे और इसके बाद आप लोग इस to number को यहाँ पर पर select करेंगे select करने के बाद यह बोल रहा है select your operator तो यहाँपे मेरा jio का operator है जी चारूंगा और यहाँपर अपने जी सर्कल है और यहाँपे यहाँ और आप summary पॉन और यहां पर टॉप अप और एक यहां पर आ रहा है आप लोग को MNP तो यह MNP है तो यहां पर आप लोग को MNP पर किलिक करना होगा और यहां पर देख सकते हैं यह इस तरीके की जो MNP आप लोग को देखने के लिए मिल जाती है तो यहां पर देख सकते हैं इसमें स 990 रुपई का इसका जो रिचाज कर लेता हूँ एक सूनंचास का जो है इसमेर डीचाज हो जाएगा इस नबर पर और उसका जो प्राम में वहatrolier का लगजाएगा ठीक है यहां पर में 248 रुपई का है यहां पिछम प्राम बीस प्रम यहां पर देख सकते हैं यहँए लोग फूली कर संपाइट यह पर प्रोसॉसेसंग में चल रहा है तो मैं थोड़ा सव ór её चुकी है और यहां पर देख सकते हैं मेरा रीचार यहांहीं हो जोगा आफके जाहन हो गया है तो मैं में सको कर देता हूं दन या पर लोग पका यहां से रिमूब कर देना होगा अब मैं क्या करूँका अपना डालर पैनल open करता हो और इसके बाद मैं यहां पे try करता हो कि है बेरा कॉंटेक्ट हो रहा है यहां पे कॉंटेक्ट हो रहा है यू署 रहा है दीक है तो यहां covid कर लेता हूँ तो अब मैं इस जीओ फॉन की जो सिम कार्ड को अपने एंडॉड के फॉन में जो है चला सकता हूं ठीक है कि का आप लोग के पास फॉन पे है तो आप लोग को फॉन पे में मिल जाती है आप लोग घर से यहां पे अपना जो है रिचार्ज एक्टिवेट करके आप लोग अप जो कि मैं जब भी वीडियो बनाओ तो उसका नौटी वीकिसम तरण से आप लोग को मिल जातों गाइस अभी फिलाल के लिए वह से नहीं में बनता आप लोग को नेक्ट वीडियो में तब तक बना ख्या लखना टेक क्यार बाइ अजया है